चंडीगढ़ में आज कैबिनेट की बैठक के बाद इस बात के ऊपर मोहर लगा दी गई कि अंबाला नगर निगम को भंग कर दिया जाए। इस बारे में जब अनिल विज से बात की तो उनका साफ तौर पर यह कहना था कि पिछली सरकार ने ढींगा मस्ती करते हुए इस नगर निगम को बना दिया था, जो हर हालत में असंवैधानिक था। विज ने कहा कि दोनों शहरों के बीच में 15 किलोमीटर का फासला था, जिसे तय करना मुश्किल था। अब जब नगर निगम भंग हो गया है, अंबाला शहर और अंबाला छावनी की अलग अलग नगर परिषद होगी, इससे लोगों को भी काफ़ी फायदा पहुंचेगा। आज चंडीगढ़ से सरकारी ऐलान हुआ जिसमें अंबाला नगर निगम को भंग कर देने का फैसला लिया गया। नगर निगम से दोबारा अंबाला नगर परिषद बनाए जाने के पैरवीकार तारीफ कर रहे हैं तो विपक्ष के तेवर हमलावर हो गए हैं। वहीं पिछले काफी लंबे समय से अंबाला नगर निगम को भंग करवाने की लड़ाई लड़ रहे अनिल विज ने इसे लोक हितैषी करार दिया है। कैंट रेस्ट हाउस में पत्रकारों से बातचीत करते हुए विज ने कहा कि हुड्डा सरकार ने ढींगा मस्ती करते हुए इसे नगर निगम बनाया हुआ था। अम्बाला कैंट और सिटी दो भागों में बटे हुए शहर हैं। इन दोनों के बीच में कैंटोनमेंट एरिया भी है। निगम एरिया के लोगों को अपने काम करवाने के लिए 15 किलोमीटर का सफर तय करना पड़ता था, जो एक बड़ी परेशानी थी। लोगों की दिक्कत को देखते हुए इन्हें दोबारा से परिषद बना दिया है। निगम भंग होने के बाद नगर परिषद बनने से लोगों को बड़ी राहत मिली है। यह फैसला सरकार ने पूरी तरह से सोच समझ कर लिया है। विज ने कहा कि गांव के जो सिटी के इलाके सिटी निगम क्षेत्र में थे वो सिटी नगर परिषद में और जो कैंट एरिया में थे वो कैंट परिषद में हो जाएंगे।
देखिए, ये हुड्डा सरकार ने ढींगा मस्ती करके इसको नगर निगम बनाया हुआ था। अम्बाला कैंट और अम्बाला सिटी दो अलग अलग शहर हैं, इनकी अलग अलग आइडेंटिटी है, ये कहीं से भी जुड़ते नहीं हैं। इन दोनों के बीच में कंटोनमेंट बोर्ड आ जाता है और अम्बाला कैंट और के लोगों को काम कराने के लिए पंद्रह किलोमीटर दूर जाना पड़ता था। इसलिए सरकार ने लोगों की दिक्कत को देखते हुए दोबारा से इसको काउंसिल बना दिया, अम्बाला छावनी को भी और अम्बाला शहर को भी। नहीं नहीं, ये पूरा सोच विचार के इसकी कमेटी बनी थी कमिश्नर साहब की रहनुमाई में। उस कमेटी ने पूरे सारे तथ्यों को जाना है और उसके आधार पर इसको किया है।
वहीं अंबाला शहर के मेयर रमेश मल ने इसे असंवैधानिक करार देते हुए कहा कि ये सिर्फ अनिल विज की इच्छा थी, जिसे पूरा करने के लिए हरियाणा सरकार ने अनिल विज के आगे घुटने टेक दिए। मेयर रमेश मल ने कहा कि सरकार भले ही इसे भंग करने की बात कर रही हो, लेकिन वो जनता के हितों को देखते हुए इस मामले को हाई कोर्ट में लेकर जाएंगे और नगर निगम को किसी भी कीमत पर भंग नहीं होने देंगे।
मेयर रमेश मल ने कहा कि वह पूरा प्रयास करेंगे कि किसी भी हालत में नगर निगम भंग ना हो, क्योंकि निगम रहते हुए अम्बाला की शान थी। अम्बाला जो है वो देश के 4000 निगमों में से एक में आता था, जिसके कारण अम्बाला को डेवलपमेंट के कामों के लिए काफ़ी पैसा मिलता था, जिस सब पर अब रोक लग जाएगी। वहीं अम्बाला नगर निगम के पहले मेयर और नगर निगम टूटने के बाद आखिरी मेयर कहलाए जाने वाले मेयर रमेश मल निगम टूटने को केवल कैबिनेट मंत्री अनिल विज की जिद बता रहे हैं। अम्बाला के मेयर रमेश मल ने आज एक पत्रकार वार्ता की और मंत्री पर गंभीर आरोप भी लगाए। उनका कहना है कि सरकार अम्बाला को पीछे ले जा रही है। रमेश मल ने कहा कि जब से सरकार बनी है, अम्बाला नगर निगम को तोड़ने की कोशिश करती रही है और आज इस फैसले से अम्बाला काफ़ी पीछे हो जाएगा। उन्होंने कहा कि देश में 4000 नगर निगम हैं, जिसमें अम्बाला का नाम भी आता है, लेकिन सरकार के इस फैसले के बाद अम्बाला नगर निगम खत्म हो गया। ये फैसला अम्बाला के लोगों के लिए काफ़ी मंदभागा है। उन्होंने कहा कि ये सरकार का फैसला इतिहास का पहला ऐसा फैसला है जो किसी शहर को आगे की बजाय पीछे लेकर जाएगा।
ऐसा है, जबकि ये सरकार बनी है अम्बाला नगर निगम को भंग करने की कोशिश करती रही है, मगर आज जो इन्होंने किया है, सिर्फ एक मंत्री जी की जिद के आगे सरकार झुक गई है। ये एक बहुत ही मंदभागा अम्बाला की जनता के लिए फैसला लिया इन्होंने, जो कि अम्बाला को बहुत ही पीछे ले जाएंगे। पूरे हिंदुस्तान में चार हज़ार निगमें हैं, उस चार हज़ार में अम्बाला का भी नाम आता था कि अम्बाला शहर एक नगर निगम है, अम्बाला नगर निगम है। मगर अब ये मेरे ख्याल, जहाँ तक मेरा ख्याल है, जो इनका जो फैसला एक बहुत ही मंदभागा है कि हिंदुस्तान के इतिहास में भी एक पहला फैसला है कि अम्बाला नगर, अम्बाला किसी भी शहर को आगे ले जाने की बजाय उसको पीछे धकेल दिया गया है। इसको अप्रूव करना चाहिए था। सरकार कुछ भी कर सकती है, मगर सरकार ने इसको अप्रूव करने की बजाय जो नगर निगम में कमियां थी उसको पूरा करनी चाहिए थी।
अम्बाला शहर के मेयर रमेश मल ने इस बात का भी आरोप लगाया कि सरकार ने कभी भी निगम को ऊपर उठाने का काम नहीं किया। यही कारण है कि निगम में कर्मचारियों की ना तो भर्ती की गई, और अगर निगम में कर्मचारियों की भर्ती की गई होती तो निगम ने लोगों से बहुत वसूली करनी है, और अगर ये वसूली होती तो निगम के पास काफ़ी पैसा होता। सरकार ने निगम को भंग करने के लिए यही प्ली दी है कि निगम अपना खर्चा नहीं उठा पा रहा था, लेकिन ये सरासर झूठ है। सच्चाई ये है कि सरकार में कर्मचारियों की भर्ती नहीं की गई, जिसके कारण नगर निगम अपना खर्चा नहीं उठा पाया।
अम्बाला नगर निगम टूटने से अम्बाला के पहले मेयर बने रमेश लाल काफी आहत नजर आए और वे अब भी सरकार के फैसले के खिलाफ कोर्ट में जाने का मन बना चुके हैं। उन्होंने कहा कि सरकार ने कहा कि निगम अपना खर्चा खुद नहीं उठा सकते तो ये बिल्कुल झूठ है, क्योंकि निगम को लोगों पर काफ़ी पैसे बकाया हैं जो स्टाफ न होने के कारण लोगों से वसूले नहीं जा सके। उन्होंने कहा कि सरकार का ये फैसला बिल्कुल गलत है। उन्होंने इस फैसले पर सीधे अनिल विज को इसके लिए जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि जिस तरह से कोई बच्चा किसी जिद कर लेता है, उसी तरह से मंत्री ने पहले पुलिस कमिश्नरी को भंग करने की जिद रखी और उसे भंग करके ही रहे। उसके बाद मंत्री अनिल विज ने निगम को भंग करने का फैसला लिया, जो अम्बाला की जनता को अब भुगतना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि उनका मेयर का समय पूरा हो चुका है, अब वे अम्बाला की जनता के लिए लड़ेंगे। उन्होंने अम्बाला में बने स्वर्ण जयंती गेट पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि सात करोड़ रुपए का जो गेट बनाया गया है वो भी गलत है, जिसका ज़्यादातर पैसा उनकी जेबों में गया है, जिसके लिए वो कोर्ट में जाएंगे।
बाकी ये इन्होंने बोला है कि ये निगम अपना खर्चा आप नहीं उठा सकती, ये बिल्कुल झूठ है। अम्बाला की इतनी रिकवरी पड़ी है, स्टाफ ना होने की वजह से वो ये जो हमारे अफसर है वो रिकवरी नहीं कर पाए। यहाँ पर इन्होंने हमारे को दिखाला कि ये अपनी आमदन वो पूरा नहीं कर सकते। तो मेरे ख्याल तो ये एक मंत्री जी का या मंत्रिमंडल का बहुत गलत फैसला है इसको भंग करने का, इसको अप्रूव करना चाहिए था। ये एक जैसे जिद्दी एक को बच्चा जिद करता है, जिद जिद करता है, वो, वो मंत्री जी की जिद थी कि मैंने इसको भंग करना है। पहले जो कमिश्नरी भंग की है उसका खमियाजा अम्बाला भुगत रहा है। बदमाशी इतनी अम्बाला में बढ़ गई है, चोर लुटेरे इतने बढ़ गए हैं। इसी तरह अम्बाला की जनता को नगर निगम भंग करने का भी खमियाजा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि अम्बाला एक नक्शे से नगर निगम का जो स्टेटस है वो हट जाएगा और जो शहर का विकास है, जो शहर कैंट का विकास है, उसके ऊपर ब्रेक लग जाएगी। मेरी टर्म तो पूरी हो गई है, अपने लिए तो हर कोई लड़ता है, अब मैं आगे के लिए अपनी अम्बाला की जनता के लिए लड़ूंगा। मेरा टर्म तो खत्म हो गया। ये जहाँ तक विकास के लिए कहते हैं, विकास इन्होंने साढ़े तीन साल में नहीं किया तो अब क्या कर लेंगे ये। यहाँ तक ये कह रहे विकास विकास कुछ नहीं होने वाला, नींव पत्थर रखी जा रहा है, यहाँ रख दिया वहाँ रख दिया, मगर धरातल के ऊपर कुछ नहीं है। ये अभी सात करोड़ रुपए का गेट बना दिया, वहाँ कुछ नहीं है, वो भी अनलीगल बनाया इन्होंने। मैं हो सका मैं उसके लिए भी कोर्ट में जाएगा जाऊंगा। हाईवे से इन्होंने परमिशन कोई ली नहीं है तो वहाँ जाके सात करोड़ रुपया लगा दिया। सात करोड़ रुपया इन्होंने लगाना क्या, सब इनकी अपनी झोलियां भरी है। ऐसा ही विकास ये आगे डेढ़ साल में कराएंगे।